मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से 42 किमी दूर चिचौली तहसील मुख्यालय से करीब सात किलोमीटर की दूरी पर बसे मलाजपुर गांव में भूतों का मेला लगता है। प्रतिवर्ष मकर संक्रांति के बाद वाली पूर्णिमा को लगने वाला भूतों का यह मेला वसंत पंचमी तक चलता है। दूर दूर से लोग यहाँ अपने परिजनों को प्रेत बाधा से मुक्त करवाने के लिए आते हैं। गुरुवार साहब बाबा की समाधि कहते हैं कि, कि 1770 में गुरुवार साहब बाबा नाम के साधु यहाँ बैठक कर अपनी शक्तियों से लोगों की हर तरह की समस्या और प्रेत बाधा को दूर करते थे। बाबा के पास चमत्कारिक शक्तियाँ थीं। वह भूत प्रेतों को वश में कर लेते थे। गांव के सभी लोग उन्हें भगवान का रूप मानते थे। उन्होंने एक वृक्ष के नीचे जिंदा समाधि ले ली थी। गांव वालों ने यहाँ पास में ही एक मंदिर बनवा दिया और उनकी याद में हर वर्ष मेले का शुभारंभ करवा दिया। उनकी याद में गांव वाले भूतों के मेले में बढ़ चढ़कर भाग लेते हैं। बाबा के जाने के बाद भी यहाँ प्रेत बाधा से पीड़ित व्यक्ति को छुटकारा मिलता है। श्री देवजी संत गुरुवार साहब बाबा का जन्म विक्रम संवत 1727 फाल्गुन सुदी पूर्णिमा को कटकोही ग्राम में हुआ था। बाबा का बाल्यकाल से ही रहन सहन, खाने पीने का ढंग अजीबोगरीब था। बाल्यकाल से ही भगवान भक्ति में लीन श्री गुरुवार साहब बाबा ने मध्य प्रदेश के हरदा जिले के अंतर्गत ग्राम खिड़क्रिया के संत जयंता बाबा से गुरु मंत्र की दीक्षा ग्रहण कर तीर्थाटन करते हुए अमृतसर में अपने इष्ट देव की पूजा आराधना में कुछ दिनों तक रहे। इस स्थान पर गुरुवार साहब बाबा को देवला बाबा के नाम से लोग जानते पहचानते हैं तथा आज भी वहां पर उनकी याद में प्रतिवर्ष विशाल मेला लगता है। कैसे मिलती है प्रेत बाधा से मुक्ति? मलाजपुर गांव के देवजी महाराज मंदिर में लगने वाले भूतों के मेले में बुरी आत्माओं, भूत प्रेतों और चुड़ैल से प्रभावित लोग एक पेड़ की परिक्रमा करते हैं और अपनी बाधाएं दूर करते हैं। यह शाम की पूजा के बाद परिक्रमा करते हैं। मान्यता अनुसार जिसे कोई समस्या होती है वे विपरीत दिशा में परिक्रमा करता है, जबकि दूसरे सीधी दिशा में ही परिक्रमा करते हैं। परिक्रमा के दौरान कुछ लोग जिन पर भूत प्रेत का साया होता है वे कपूर जलाकर अपने हाथ और जुबान पर रख लेते हैं। मलाजपुर स्थित बंधारा नदी में कड़ाके की ठंड में नहा कर आने के बाद कई महिलाएं और पुरुष गुरुवार साहब बाबा की समाधि के चारों ओर चक्कर काटते समय बाबा से रहम की भीख मांगते हैं और वादा करते हैं कि अब इस व्यक्ति के शरीर में कभी प्रवेश नहीं करूंगा या करूंगी। प्रेत बाधा से मुक्त होने के बाद चढ़ाते हैं गुड़। जब लोग प्रेत बाधा से मुक्त हो जाते हैं तब उन्हें गुड़ में तौला जाता है। ये गुड़ मंदिर में दान कर दिया जाता है। यहाँ हर साल सैकड़ों क्विंटल गुड़ इकट्ठा हो जाता है। यहाँ काफी मात्रा में गुड़ जमा होने के बाद भी उसमें कीड़े, मक्खियाँ या चींटियाँ नहीं लगती हैं। लोग इसे भी एक चमत्कार मानते हैं।